हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। प्यारे दर्शकों, इस बार जितिया व्रत कब है, जिसे बोलते हैं Jivitputrika व्रत कब है, जानेंगे इस वीडियो में। शुभ मुहूर्त नहाए खाए के बारे में जानेंगे और व्रत का पारण का सही समय क्या है, महत्व एवं कथा की भी जानकारी आपको देंगे। आइए जानते हैं इस वीडियो में पूरी जानकारी। तो चलिए वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करें ताकि यह जानकारी सभी को प्राप्त हो सके। तो अश्विन मास में Jivitputrika या जितिया व्रत रखा जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को Jivitputrika व्रत रखा जाता है, जिसे जितिया व्रत कहते हैं। हर साल अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि से लेकर नौवीं तिथि तक महिलाएं जितिया व्रत का निर्जला व्रत करती हैं। इस व्रत को Jivitputrika और व्रत कहते हैं, जितिया कहते हैं, जितिया कहते हैं या जीवतिया कहते हैं। इस व्रत के नाम से इन्हें जानते हैं, पुकारते हैं। मान्यता है कि इस व्रत के पूर्ण प्रभाव से संतान की आयु लंबी होती है। संतान की कामना रखने वाली महिलाओं को संतान की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं ये जितिया व्रत कब रखा जाएगा, इसके बारे में जानते हैं। तो Jivitputrika व्रत या जितिया व्रत इस साल 6 अक्टूबर 2023 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। यह व्रत कठिन व्रतों में से एक माना गया है। इस दिन महिलाएं अपनी संतान की खुशहाली व लंबी आयु के लिए निर्जला व्रत करती हैं। तो आइए जानते हैं इसका शुभ मुहूर्त क्या है। तो अष्टमी तिथि 6 अक्टूबर को सुबह छः बजकर चौंतीस मिनट से प्रारंभ होगी और 7 अक्टूबर को सुबह आठ बजकर आठ मिनट पर समाप्त हो जाएगी। यह पर्व 3 दिनों तक चलता है। इस बार यह व्रत 5 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक चलने वाला है। तो आइए जानते हैं जितिया व्रत का नहाए खाए कब होगा। तो 5 अक्टूबर को नहाए खाए और 6 अक्टूबर को निर्जला व्रत रखा जाएगा। इसके बाद 7 अक्टूबर दिन शनिवार को व्रत का पारण किया जाएगा। तो आइए जानते हैं जितिया व्रत का नहाए खाए कैसे करें। तो छठ व्रत की तरह ही Jivitputrika व्रत का भी नहाए खाए किया जाता है। इसमें व्रती महिलाएं स्नान आदि करने के बाद पूजा पाठ करके भोजन ग्रहण करती हैं और अगले दिन निर्जला व्रत रखती हैं। नहाए खाए के दिन लहसुन, प्याज या मांसाहारी भोजन नहीं करना चाहिए। आइए जानते हैं जितिया व्रत 2023 की व्रत की पारण क्या है। तो जितिया व्रत का पारण 7 अक्टूबर को सुबह आठ बजकर दस मिनट के बाद कर सकेंगे। आइए जानते हैं इसकी पौराणिक कथा क्या है। इस कथा के अनुसार कहा जाता है कि महाभारत के युद्ध में अपने पिता की मौत के बाद अश्वत्थामा बहुत नाराज थे। उसके हृदय में बदले की भावना भड़क रही थी। इसी के चलते वह पांडवों के शिविर में घुस गया। शिविर के अंदर पांच लोग सो रहे थे। अश्वत्थामा ने उन्हें पांडव समझकर मार डाला। वे सभी द्रौपदी की पांच संतानें थीं। फिर अर्जुन ने उसे बंदी बनाकर उसकी दिव्य मणि छीन ली। अश्वत्थामा ने बदला लेने के लिए अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के गर्भ में पल रहे बच्चे को गर्भ में नष्ट कर दिया। ऐसे में भगवान श्री कृष्ण ने अपने सभी पुण्यों का फल उत्तरा की अजन्मी संतान को देकर उसको गर्भ में ही उसे जीवित कर दिया। गर्भ में मरकर जीवित होने के बाद उस बच्चे का नाम जीवित पुत्र का पड़ा। तब से ही संतान की लंबी उम्र और मंगल के लिए जितिया व्रत का यहाँ पर करने का महत्व रखा जाता है। तो ये रही अहम जानकारी।